राम राम जी, कैसे हैं आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। और आज दिन है रविवार और इस टाइम पे शाम के चार बज चुके हैं, जिस टाइम से मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया है। तो बस अभी अपना जो काम है वो निपटाया था और आज थोड़े से काम भी ज़्यादा था, तो इस करके बस मैं लेट हो गई थी। और बस थोड़ी देर पहले नहाई थी, सिर धोया था और अब हम यहाँ पर धूप में आकर के बैठ गए हैं, क्योंकि जो कपड़े हैं मुझे वो भी उतार कर लेकर के जाने हैं नीचे, सूख चुके हैं अच्छी तरह से। और थोड़ी देर धूप में बैठ करके मैं अपने जो बाल हैं वो भी सुखा लूँगी। कोट पहन के क्या बन गया?
पापा।
पापा बन गया? किसका पापा बन गया? नुका मम्मी देख देख पापा पापा बन गया मैं। कोट पहरे तो पापा हो जाए है। अच्छे, बहुत सियाना था तू तो। हैं? आज कुकर पहन लिया कोट, तो कुर्ता पजामा पहरे बस कोट पहरे तो कोनी करे। अरे किते
बेबे बू
कड़े जा गई भाई, निचला नहीं बैठ सकता थोड़ी देर भी।
तू
<laughs> देखो कर शर्मा हुआ है।
कहते भाई का भाई खुद पापा भाई भाई।
तो बस यहाँ पर हम बैठे हुए हैं, संतरे खा रहे हैं, क्योंकि कई दिन हो चुके हैं, तीन चार दिन इनको गाजर और संतरे लेकर के आए थे कि सीमा जूस निकाल करके पी लेना, लेकिन टाइम नहीं लगता और थोड़ा सा अजीब सा लगता है सुनने में कि खाने के लिए टाइम नहीं लगता। तो यही हो जाता है, कुछ ना कुछ ना काम पे लगे ही रहते हैं कि थोड़ी देर बाद पीऊँगी, थोड़ी बार देर बाद पीऊँगी, लेकिन फिर नहीं टाइम मिल पाता। और एक ना जो संतरे और गाजर का जूस होता है ना, उसमें मिक्सी के भी बहुत सारी चीज़ें उठानी पड़ती हैं, तो उसमें फिर आलस आता, फिर वो इतने सारे बर्तन साफ़ करने। तो सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए मैं इस फैसले पर पहुंची हूँ कि मैं वैसे ही खा लूँगी, मेरे बस की बात नहीं है जूस निकाल करके पी लेना। और गाजर तो ये होता है कि हम काम करते हुए भी इधर उधर, मतलब थोड़ी बहुत देर बैठे हैं, फ़ोन का कुछ काम करें तो उस टाइम पे भी खा लेते हैं। तो बस ये संतरे रखे हुए थे, तो मैंने सोचा कि चलो अब धूप में बैठ करके हम संतरे भी खा लेंगे, थोड़ी देर धूप भी सेक लेंगे और फिर मैं कपड़े लेकर के जाऊंगी नीचे। और कोई आने वाला है आज हमारे घर में आराध्या के बर्थडे के लिए, तो वो वीडियो में आप मेरे साथ बने रहिए, जल्दी आपको पता चल जाएगा कि कौन आया है। और जो इससे पिछली वीडियो गई है उस पर काफ़ी कमेंट आए, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया और हमारी सी प्यारी बच्ची को इतनी सारी दुआएं और प्यार मिला, आशीर्वाद मिला आप लोगों का। तो सच में आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। और आप लोगों की भी सारी जो इच्छा है वो पूरी हो, ज़िंदगी में आपको बहुत सारी खुशियाँ मिलें, कोई भी दुख या तकलीफ़ आप लोगों को छू भी ना पाए। जितने भी मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, सभी लोगों का तहे दिल से धन्यवाद। और हम लोगों की दुआ भी हर टाइम आपके साथ है, सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और हमारे मन में भी उस टाइम पे कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए भी ज़रूर निकलता है जब आप हमें इतना प्यार और इतनी दुआएं देते हो। तो बस मेरी प्यारी सी बच्ची पर आप जैसे प्यारे प्यारे लोगों का आशीर्वाद बना रहे, प्यार बना रहे। तो इस टाइम पे हो चुके हैं पौने पाँच, यानी चार बज कर के पैंतालीस मिनट हो चुके हैं और अब हम जाएंगे नीचे। यहाँ पे सब बैठे हैं, देखो
ये देखिए, और मैं, मैं गिफ्ट लाया था।
देखिए इनको मैं रोज़ बाहर रख देती हूँ, धूप आती है तो रख देती हूँ, वरना नहीं रखती। और फिर अब रखूँगी मैं इनको अंदर।
मैं रख दूंगा।
तो नीचे आने के बाद हमने चाय बनाई है, क्योंकि मेरे काका ने दूध निकाल दिया था जब हम नीचे आए, तो वो, अ, दूध निकालने के बाद चाय पीते हैं, तो फिर हमने भी ले ली है थोड़ी थोड़ी। और अब यहाँ पर बैठ गई हूँ मैं गिफ्ट पैक करने के लिए, क्योंकि मुझे ये है कि बच्चे आ जाएंगे, बताऊंगी नहीं अभी कौन आ रहा है, बच्चे आएंगे तो फिर वो नहीं करने देंगे, क्योंकि इकट्ठे होने के बाद तो बस बच्चे सुनते ही नहीं है किसी की। और अब तो ये है आराध्या है, जय आराध्या तो आएगी भी नहीं। अगर आराध्या को मैंने ये बोल दिया कि बेटा यहाँ अंदर मत आना तो वो नहीं आएगी। हाँ, जय अकेला फिर शरारत नहीं करता है। तो मुझे ये है कि उनके आने से पहले मैं अपना जो गिफ्ट पैक करने का काम है वो कर लेती हूँ, बाकी जो काम है वो तो बाद में भी होते रहेंगे। और गिफ्ट आराध्या के हैं, लेकिन <laughs> जय बहुत ज़्यादा खुश हो रखा, बहुत ही ज़्यादा, बार बार मेरे पास आ रहा था, देख रहा था। और मुझे ये था कि बेटा बस जल्दी से बोलना शुरू कर दे, और अगले बर्थडे पर फिर मेरे बच्चे के लिए भी मैं इसी तरह से बहुत सारे गिफ्ट लेकर के आऊँगी। और फिर जब बच्चा उनको खोलता है ना तो फिर वो खुशी अलग ही होती है सच में। और मेरे पास ना स्पेशल फ़ोन आ रहे हैं कि सीमा आज तो दिखाती होगी ना जो आराध्या के, अ, बर्थडे गिफ्ट हैं। तो मैंने बोला कि नहीं, आज की वीडियो में तो नहीं होगा, और शायद एक दो वीडियो में भी और ना हो, क्योंकि बर्थडे व्लॉग ही आएगा। फिर उसके बाद मैं, अ, बनाऊंगी जो बर्थडे, अ, गिफ्ट होंगे उनकी जो ओपनिंग होगी उसकी। लेकिन <laughs> तो उस टाइम पे बोल रहे हैं कि नहीं नहीं ऐसा मत करना हमारे साथ, इतना नहीं होता है। तो देखेंगे आज करेंगे इनकी ओपनिंग या फिर बाद में करेंगे। तो अब यहाँ पे मैंने अपने जो गिफ्ट हैं सारे वो रख लिए हैं, और मैं इनको, अ, कुछ तो मैं वहीं से करवा कर लेकर के आई थी, मतलब टोहाना से ही, दुकान से ही, और बाकी मेरे रह गए थे क्योंकि जिसमें मैंने अलग-अलग से चीज़ें डाली हैं, कई चीज़ें इकट्ठी करके। तो वो मैंने सोचा कि चलो मैं घर पर जाने के बाद मैं अपने आप इनको पैक कर लूँगी, जैसे भी करने आएंगे। और अब देखिए कौन आया है।
जिम्मेवारी के चाली
तुम तो ठीक आ गए टाइम पे,
राम जी भी ले आए।
चीज भी नहीं ले आए।
पूरा कर लिया।
ला ला ला, क्यों भाई इस दिन चीज क्यों आई, खुशी है?
माड़ा ले आए।
हाय।
तुम तो करवा ले आए हैं मेरे दोते दोते। ये सो या वाली गाम ता मां सुमना होए वे सवेर तो नाटक जी उसके साथ
गाम कितना है?
तो यहाँ पे देखिए सुमन आई है और बहुत सारे लोगों ने वैसे भी पहचान लिया होगा बिना बताए ही, क्योंकि बहुत सारे लोग जानते बिल्कुल नए हैं, उनके लिए बता रही हूँ। ये सुमन है और मेरी ननंद है, क्योंकि फिर कमेंट आने शुरू हो जाते हैं, फिर कमेंट में हमें रिप्लाई करना पड़ता है। और चाय पी रहे हैं सभी। तो बस काफ़ी देर तक मैं वहाँ पे बैठी रही और बहुत लेट हो चुकी थी, क्योंकि यहाँ पे भैंस आने ही वाली, आने ही वाली क्या है, आ गई थी। उस टाइम पे मैं झाड़ू निकाल रही थी, उस टाइम पे मेरे काका लेकर के आ गए थे, क्योंकि ठंड है ना, तो ठंड में थोड़ा सा यही होता है कि जल्दी ही लेकर के आ जाएँ। तो बस अब यहाँ पे झाड़ू लगा दूँगी, सूखा बिछा दूँगी और उसके बाद फिर अपना जो खाना है उसकी तैयारी करेंगे।
फर्स्ट
लंगार।
फर्स्ट जा रहा था मैं। ले मम्मी।
तो अब कर लेते हैं रात के खाने की तैयारी। कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में जो घी है वो मैंने डाल दिया है और अब उसके अंदर डाल दिया है जीरा। और यहाँ इस कटोरी में मैंने तेज़पत्ता, साबुत लाल मिर्च वो रखी हुई थी वो भी डाल दी है और थोड़ी सी जो हींग है वो भी मैंने इसके अंदर डाल दी है। और तड़का हो चुका था तो अब उसके अंदर जो प्याज, टमाटर, हरी मिर्च काट के रखे हुए थे वो सारी चीज़ें डाल दी। थोड़ा सा इनको मिलाएंगे और उसके बाद इसके अंदर जो मसाले हैं वो डाल देंगे। मसालों में मैं धनिया पाउडर, हल्दी और जो कलर वाली मिर्च हैं, कश्मीरी मिर्च होती हैं, कश्मीरी लाल मिर्च होती हैं, वो डालूँगी। और थोड़ी सी जो कसूरी मेथी है वो भी मैंने डाल दी है। और उसके बाद यहाँ पर अपना जो बेसन का घोल है हम वो तैयार कर लेते हैं। और जब पिछली बार मैंने कढ़ी बनाई थी रात में तो कमेंट आए थे बहुत सारे कि देखिए रात में कढ़ी नहीं खाई जाती है, तो हम खा लेते हैं। और फिर वही बात होता है घर वाले बोल देते तो फिर ये हो जाता है कि चलो कढ़ी बना लेते, क्योंकि ये भी ना सबसे ज़्यादा खुशी ये कढ़ी ही खाते हैं। और मेरी माँ और सुमन भी बोल रही थी कि आज ना थोड़ा सा मन सा ख़राब हो रखा है, क्योंकि सफ़र में आए हैं ना ये दोनों। मेरी माँ भी बाहर गई हुई थी, कोई जो बुढ़िया थी उसकी जग थी, और मैं सुमन भी सफ़र में ही आई है, तो इनका थोड़ा सा मन वो रखा था, तो इन्होंने कहा कि बस कढ़ी ही खाने का मन है, बाकी सब्जी खाने का मन नहीं कर रहा है। तो इस करके जो कढ़ी है वो मैंने बनाई है। और यहाँ पे घोल भी हमारा तैयार हो चुका है। और जिससे मैं बेसन घोल रही थी इसे विस्कर कहते हैं, क्योंकि कमेंट आए थे मेरे पास कि इसका नाम क्या है। तो यहाँ पे बस पानी डाल करके हम कढ़ी को काफ़ी टाइम तक पकाएंगे।
और
कौन कराई नाटक
नो आ गई फिर।
ला।
उनकी यहाँ पर ली मैं नहीं आज तो मेरे मामा ने बेटा कही खुशी था।
कद?
गाड़ी का फोटो भेजा दिया।
अच्छा।
बोले अच्छा बेटा, बोले आज बेटा कही मेरे मामा ने पुआ कहा करदा।
वे पुआ कहते हैं।
अरे यू क्या कहा रे जा?
जा मेरा आज के कवा है।
अरे इवनु का मैं पापा बन गया पी ले जी हूँ।
कोट पैर के नु का मम्मी पापा मैं पापा बन गया हूँ।
अरे इवनु का काला पैर का बोला मैं पी चलाऊंगा पापा बन गया।
नु का पापा मैं ना मम्मी मैं पापा बन गया। और कुर्ता पजामे ले आया ये ऊपर ते तार के।
तो ना जाइए।
जा मर घर
रात में भी पहले जाके कुर्ता पजामा सुक्का था यू तार ले आया। और इन्नर वेरा कौन सी लाया है उसकी इतनी इतनी बात थी क्यों कुर्ता पजामे की आधी बानी है भाई कहते इतना मम्मी पूरी बाह के इन्नर ना भरा देवे। नु का मम्मी ने नहीं ये पुराने है मेरे तो। और कितना शाना है बस जाडा नहीं लगता छोरे ने कुर्ता पजामा सारे पीछे।
खुशी
गीतू खुशी माल है बेटा जो मैं बड़ा
माला लाग रहा
हाँ मामला चप्पल के सारा सद काट लिया।
हाँ चप्पल गल्ला है गेड़ लेगा ओड़ा तने बेरा हम तो छेड़ते भी कोनी।
लकराऊंगी ना।
My friend
और सारे का चिमड़ गया नहीं रात ना पंडा छोड़ देगा।
और
तो कढ़ी मैंने बनने के लिए रख दी है, काफ़ी टाइम तक हम उसको पकाएंगे क्योंकि कढ़ी तभी अच्छी बनती है जब वो काफ़ी टाइम तक पकती है। और उसके बाद यहाँ पे मेरी जो मसालेदानी है उसका सारा जो मसाला वो ख़त्म हो चुका था, बस एक दो डिब्बी में ही थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें रहती थी, हल्दी और मिर्च, तो वो मैंने डिब्बों में डाल दी है, जिस डिब्बे में मैं डाल करके रखती हूँ मिर्च और हल्दी, क्योंकि इसको मुझे धोना है, काफ़ी गंदी हो रखी थी ये। क्या होता है ना, कई बार मैं आराध्या को दे देती हूँ रखने के लिए तो ये टेढ़ा कर देती है उसको और इसके फिर मसाले निकल करके नीचे भी हो जाते हैं। और बच्चों की शरारतें जारी हैं, किसी भी टाइम ये नहीं होगा कि अब घर में शांति होगी, क्योंकि ये चारों मिल करके बहुत ज़्यादा शरारत करते हैं। फिर इनके आने के बाद तो आराध्या भी बहुत शरारती हो जाती है, वरना वो शरारत नहीं करती है, लेकिन जब ये आ जाते हैं तो बहुत ज़्यादा शरारत करती है वो भी। लेकिन जब ये आ जाते हैं तो मन भी बहुत ज़्यादा लगता है, क्योंकि ना चहल पहल सी हो जाती है घर में, जैसे किसी शादी में हम आए हुए हैं। ये दो बच्चे इतना मतलब वो करके रखते हैं, क्योंकि ना ये बोलते भी ज़्यादा हैं और थोड़ी सी शरारत भी ज़्यादा करते हैं। और फिर हो ही जाता है जब घर में कोई और मेंबर आ जाता है तो मन बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत ही ज़्यादा। और इन्होंने मना कर दिया था क्योंकि तीन चार दिन से हम लगातार फ़ोन कर रहे थे कि सुमन आ जाना, चाहे एक दिन के लिए आ जाना, पर आ ज़रूर जाना, क्योंकि हमारी जो एनिवर्सरी थी नहीं उस पर भी हम बुला रहे थे, उस पर भी मतलब मना कर दिया था इन्होंने कि नहीं फिर आऊँगी मैं, क्योंकि काम नहीं चलता है, घर पे काम बहुत ज़्यादा हो जाता है। और अब फिर इन्होंने मना कर दिया था, तो फिर आज मेरे पास लगभग डेढ़ का टाइम हो चुका था, हमें ये था कि नहीं आएगी अब तो मना कर दिया है। फिर फ़ोन आया हमारे पास कि सीमा मैं चल रही हूँ अब, तो बहुत अच्छा लगा <laughs> सुन करके, क्योंकि वरना ना मन मायूस सा हो गया था। तीन चार लोगों की सलाह थी आने की, सभी ने मना कर दिया, किसी की कुछ मजबूरी थी, किसी की कुछ मजबूरी थी। तो इस करके फिर मैं बोल भी रही थी कि मेरी बेटी के जन्मदिन पे अब की बार कोई भी नहीं आ रहा है। और यहाँ पे कढ़ी हमारी बन चुकी है, तो मेरी माँ बना रही है बाजरे की रोटी। और मेरे पास मैसेज आए हैं कि सीमा आज लाइव आओगे क्या? तो देखिए लाइव वैसे तो मैं नहीं आ पाऊँगी मतलब बातें करने के लिए, क्योंकि आज बिल्कुल भी टाइम नहीं है। जिस टाइम पे मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ग्यारह बज चुके हैं, पाँच दस मिनट ऊपर ही हो चुके हैं। फिर ये वीडियो कहीं पे सेव होगी, अपलोड होगी, बहुत सारा टाइम लग जाएगा और फिर मुझे बाकी अपनी जो तैयारियाँ हैं वो भी करनी है। तो हाँ, ये होगा कि केक कटिंग के टाइम पर मैं लाइव आ सकती हूँ और टाइम रहेगा लगभग साढ़े चार पाँच का टाइम रहेगा जब केक कटिंग होगी, क्योंकि जो बाहर से आते हैं ना फिर उनको ज़्यादा लेट होते हैं तो दिक्कत हो जाती है जाने में। तो सबको ध्यान में रखते हुए यही टाइम हमने ठीक लगा। तो टाइम मैंने बता दिया, शाम के टाइम पे थोड़ा सा ध्यान रखना अगर आप लाइव में जुड़ना चाहते हैं तो जो केक कटिंग है उसका कोशिश करेंगे कि उस टाइम पे हम लाइव आएँ।
हीरो कोट लगनी पहन रहा।
मोहित है क्या था? तो बालक को नहीं खुशी है बालक को नहीं नुकुला।
और यहाँ पर हमारी बच्चा पार्टी खा रही है खाना, मेरे काका को भी दे दिया है, उसके बाद बस हम भी खा लेंगे। और उसके आगे मैं कोई क्लिप नहीं निकाल पाई क्योंकि थोड़ी देर के लिए तो कोई आ गया था, तो फिर जब बाहर का कोई आ जाता तो फिर मुझे अच्छा सा नहीं लगता कैमरा ऑन करना, क्योंकि क्या पता अगले को पसंद हो या ना हो, वैसे ज़बरदस्ती हम किसी को ले लें। और फिर हम बैठे रहे काफ़ी टाइम तक, तो लेट हो चुके थे और इस करके मुझे इस वीडियो का भी यहीं पे एंड करना पड़ेगा। तो चलिए फिर बाय बाय, टेक केयर।